नमस्कार दोस्तों, बेबी स्वेटर के थर्ड पार्ट को लेकर मैं हाजेर हूँ, तो फ्रंट और बैक में 85 स्टीचेज हैं और आज तिन में 66 दिजाइन है, तो 36 फंदे, 36 स्टेच और 15 फंदे दोनों साइड में यानि 30 फंदे, तो 30 और 36 हो गया है, 66 फंदे हमारे आज तिन में हैं, तो आज हम इन 4 फंदों को एक साथ लेकर उपर की बुनाई करेंगे, तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं, यह हमारा फ्रंट पार्ट है, तो हम फ्रंट पार्ट में इसी दिजाइन को एक दिजाइन और हम बनाएंगे, तो हम बुनाई स्टार्ट करते हैं, दो फंदो को एक साथ लिया सीधा बुनते हुए दो का एक फिर चार फंदे सीधे फिर उन अपनी और करेंगे पांच फंदे के दोनों साइड में हमें जाले देना है तो उन अपनी और किया फिर चार फंदे सीधे एक दो तीन चार फिर देखिए तीन फंदों को हमें एक करना है यहां पर हमारा एक दिजाइन कंप्लीट होता है और हमें फ्रंट में हमने साथ दिजाइन बनाया है तो हम साथो दिजाइन को कंप्लीट करके आपको दिखाते हैं तो देखिए फ्रेंड्स, सभी फंदे मैंने बुन लिये हैं, दो फंदा शेसरा गया, तो पहले दूसरे वाले फंदे में सलाई जालेंगे, फिर पहले वाले फंदे में सलाई जालेंगे, और इस सलाई को ऐसे निकालेंगे, अब हम अपना ये फ्रंट पार्ट के सभी फंदे वहने बुन लिए हैं अब बस दो फंदे रह गये हैंód तो अब इसके बाद हमें आस्तिन लगाना है। तो क्या करेंगे कि आस्तिन का एक फंद्धा हम लेंगे । और इन तीनों फंदो को सिधा बुनते हुए हम तीन का एक कर लेंगे दो फंदे हमने फ्रंट से कर्ЕНौ जान दों के लिए और एक फंदा हमने आस्तिन से लिया और अब इसको ऐसे हम बांद दे較 ताकि आपि Him के सारे फंदे हम सेधे बुलने रहे हैं लास्ट का जब एक फंदा रह जाएगा तब हम आपको दिखाएंगे देखिए फ्रेंड्स मैंने आस्तिन के सारे फंदे बुल लिये हैं अब सिर्फ एक फंदा यह हमारा फ्रंट पार्ट है तो इसमें हम शुरुआत में दो फंदे का एक करते हैं अबकि इन तीनों फंदो को हम एक साथ लेंगे आस्तिन वाले फंदे को भी हम इसी में एड़ करेंगे तो जैसा कि हम डिजाइन बनाते हैं पहले दूसरे में फिर पहले में और फिर तीसरे तीनों फंदो को एक साथ लेंगे, वैक लूप से एक सीधा फंदा बना लेंगे और फिर इसको हम ऐसे जोड़ लेंगे ताकि ये खुले नहीं अब हम डिजाइन को आगे बढ़ाएंगे जैसे कि हमारा ये डिजाइन है वैसे ही हम बैक में भी डिजाइन डालेंगे यानि अब हमें चार फंदा सीधा बुनना है चार फंदा सीधा पांचवे फंदे के दोनों साइड में हमें जाली देना है मैंने जाली दे दिया फिर उन अपनी और करेंगे इससे जाली पड़ेगा और चार फंदा हम सीधा बुन लेंगे फिर हमें यहां पे देखिए तीन फंदों का एक करना है तो पहले दूसरे वाले फंदे में फिर पहले फंदे में फिर तीसरे फंदे में तीनों को एक साथ लेंगे और बैक लूप से एक सीधा फंदा बनाएंगे तीन का एक किया यहाँ पे एक डिजाइन कंप्रीट हो गया अब देखिए इस साइड भी हमने आज दिन का एक फंदा घटाया था और इस साइड भी हमने आज दिन का एक फंदा घटाया था आज दिन में 66 फंदे थे दो फंदे हमारे घट गया है इसी तरह अब डिजाइन बनाते हुए हम बैक के सभी फंदो को बुन लेंगे और लास्ट के दो फंदे हम छोड़ देंगे यहां तक बुन के मैं आपको दिखाते हूँ तो देखिए फ्रांट्स लास्ट के दो फंदे बचे हुए हैं तो यहां पे हम इन दोनों को दाइनी सलाई में ले लेंगे सलाई को हटा देंगे और यहां से देखिए यह हमारा सेकंड रास्टीन है तो यहां से भी एक फंदा हम ले लेंगे और इन तीनों को एक साथ लेते हुए एक सीधा फंदा बनाएंगे और फिर हम देखे इस धागे को पांतेंगे ताकि ये खुले नहीं और अब हम ये हमारा दूसरा आस्तिन है इसके सारे फंदे हम सीधा बुनेंगे लास्ट वाले फंदे को छोड़ कर तो देखे यहां भी हमने आस्तिन से एक फंदा लिया और यहां पे तीन का एक किया अब 6 फंदों को हम सीधा बुनते हुए लाइन कंप्लेट करेंगे तो लाइन कंप्लेट करके मैं आपको दिखाते हूँ तो देखे फ्रेंट्स मैंने सब भी फंदे बुन लिया है अब यह लास्ट वाला फंदा बस बचा हुआ है तो इसे हम इस जो हमने एक साथ कर लिया है तो यह बुनाई या तो सर्कुलर निजल पर होगी या फिर गले वाले शलाई पर जिसके दोनों छोर एसे खुले रहते हैं ऐसे सलाई सीविये ने तो दोनों ही कंडीशन में तो दूनो फिर सकाव्स को में सिर्फ प्रकूला निजल में भूनांगे यह एक और तो दोनों कि खुली ले में पंडी। है वह trata में आभी तक यह Politics Biz अ सब्सक्राइब है निज़ाय निज़ाइन होज। तो अब हम सिर्फ चुकी सर्कूलर ने रिल पर बना रहे हैं इसलिए एक लाइन में जब हम डिजाइन बनाएंगे तो नेक्स लाइन में यह हमारा दूसर लाइन है यानि और नमबर में जब हम डिजाइन डालेंगे तो even नमर में जितने भी फंदे होंगे वो सब सीधे बुने जाएंगे इस line में हमें कोई design नहीं डालना है तो यह हम front पर पहुँच गया है अब देखिए पिछली line में हमने यहां design डाला था यानि इस line में हमें सबी फंदों को सीधा बुनना है कोई भी design नहीं डालना है सबी फंदों को सीधा बुनना है और हाँ यहां पर हमें मार कर लगा लेना होगा ताकि हमें पता चले कि हमारी next line शुरू हो गई है तो देखिए friends अब हम यहां joint के पास आ गया है यह हमारा front part है और यह हमारा आस्तिन है तो पिछली line में हमने यहां पर एक फंदे घटाए थे अब चुकि यह back वाला line है दूसरा line है जो हम back की तरफ से बनाते हैं तो पहली line में हमने फंदे घटाए थे दूसरी line में हम कोई फंदे नहीं घटाएंगे जैसे हम पहली line में design बनाए है अब तीसरी लाइन में बनाएंगे फिर पांचवी में सातवी में नौवी में उसी तरह हम हर कार्णर पे पहली में घटाएंगे फिर अब तीसरी में घटाएंगे फिर पांचवी में घटाएंगे फिर सातवी में नौवी में इस तरह करके हम और नंबर में फंदे यानि में कोई बी कार्व नहीं करना है कुछ भी नहीं करना है ता मैं आपको दिखाते हूं अब हम ज्वाइन के पास अगया है यान आप हम यहां से थार्ड राउंड स्टार्ट होगा तो यहां पनासीं बहταती है देखिए एक आस्तिन से हम लेंगे और दो फंदे फ्रंट से तीनों फंदो को एक साथ लेके एक सीधा फंदा बना लेंगे अब फिर यहां से हमारा डिजाइन स्टार्ट होगा तो चार फंदा सीधा अब कि तीन फंदा सीधा होगा हम देखिए जाली के पास आ गए है तो उन अपनी उर करेंगे और जाली से जाली तक यानि तीन फंदे हम सीधा बनेंगे जाली देते हुए एक, दो, तीन, अब देखिए फिर हम यहाँ पर जाली के पास आ गए तो उन अपनी उर करेंगे और तीन फंदा हम जाली देटे हुए सीधा बनेंगे एक, दो, तीन, अब इन तीन फंदों को हमें एक करना है तो पहले दूसरे वाले फंदे में, फिर पहले फंदे में, फिर तीसरे फंदे में स्लाइड डालेंगे और बैक लूप से एक सीधा फंदा पनालेंगे तो यहाँ पर हमारा एक design complete होता है इसी तरह देखिए front में 7 design है तो 7 design complete करनेंगे last के 2 फंदे जब रह जाएंगे तो मैं आपको दिखाऊंगी तो देखिए front के सारे फंदे बुनते हुए मैं देखिए यहां joint के पास आ गई हूँ तो अब कि फिर हम ऐसे 3 फंदों को लेंगे और 3 का एक कर देंगे अब यह फंदे आस्तिन के हैं तो इन्हें हमें सिर्फ सीधा बुनना है कोई भी design नहीं जालना है सिर्फ सीधा बुनते हुए line complete करना है second join के पास आना है तो मैं joint के पास आके आपको दिखाते हूँ देखिए friends मैंने आस्तिन के सारे फंदे बुन लिए अब यहां पर देखिए हमें 3 का एक करना है तो 3 का एक करेंगे और यह अब back portion है तो इसमें हमें design डालना है तीन फंदा सीधा फिर उन अपनी ओर करेंगे और देखिए जाली से जाली तक यानि 3 फंदे जाली देते हुए सीधा बुनेंगे फिर उन अपनी ओर करेंगे और देखिए यहां पर 3 फंदे हम जाली देते हुए सीधा बुनेंगे अब यहाँ पर देखिए तीन का एक करना है पहले दूसरे वारे फंदे में फिर पहले फंदे में फिर तीसरे फंदे में तीनों को एक साथ लेंगे और बैक लूप से एक सीधा फंदा बना लेंगे तो यहां पे हमारा एक डिजाइन कम्प्लीट होता है इसी तरह छे डिजाइन साथ डिजाइन है तो इसी तरह छे डिजाइन और कम्प्लीट कर ले रही हूँ फिर मैं आपको दिखाते हूँ जॉइंट के पास आके मैं आपको दिखाते हूँ अब देखिए friends फिर मैं joint के पास आ गई हूँ तो फिर यहाँ पे तीन फंदों को हम एक साथ लेंगे और सीधा बुनते हुए तीन का एक करेंगे अब देखिए अब यह चुकि हमारा आस्तिन का फंदा है तो इसमें हमें सभी फंदों को सिर्फ सीधा बुनते हुए प्लास्ट में पहुँचना है तो मैं joint पे पहुँचके आपको दिखाती हूँ देखिए फ्रेंट्स यह हमारा मारकर आ गया है यानि हमने एक राउन कंप्लीट कर लिया है तो मारकर को हम दूसरी साइड में कर लेंगे अब देखिए यह हमारा चौथा लाइन है यानि इस लाइन में हमें कोई फंदे घटाने नहीं है और नाहीं डिजाइन बनाना है देखिए फ्रेंट्स हम फिर ज्वाइन के पास आ गया है तो मारकर को हम इस लाइन पर कर लेंगे अब यह हमारा पांच वा लाइन है तो यहां पर हमें तीन का एक भी करना यानि यहां पर हमें फंदा घटाना भी है और डिजाइन भी बनाना है दो फंदा सीधा फिर उन अपनी और और पांच फंदे जाली देते हुए सीधा फिर उन अपनी और और फिर दो फंदा जाली देते हुए सीधा फिर तीन का एक तो यहां पे हमारा एक डिजाइन कम्प्लीट होता है ऐसे ही हमें छे डिजाइन और बनाना है और यहां जॉइन पे हर जॉइन पे हमें फंदे घटाने है तो लाइन पूरा करके मैं आपको दिखाते हूँ अब हमें हर और नमबर में यहां जॉइन पे फंदे घटाने है और और नमबर में हमें फंदे डिजाइन भी बनाना है और जब इवेन नमबर आएगा तब हमें न फंदे घटाने है न डिजाइन बनाना है तो मैं design complete करके आपको दिखाते हूँ तो देखिए friends मैं फिर starting point पे आ गई हूँ तो अब और ये हमारा design complete हो चुका है यानि हमने 10 line complete कर लिया है तो अब हम 2 फंदा सीधा बुनेंगे 1, 2, उलपनी और, और 2 फंदा उलटा तो इन ही 4 फंदों को हम पूरी राउंड में दूर आएंगे उन दूसरी और, दो फंदा सीधा उन अपनी और, दो फंदा उलटा उन दूसरी और, दो फंदा सीधा उन अपनी और, दो फंदा उलटा तो अब हमें पूरी लाइन में यही दूराना है तो देखिए फ्रेंट्स दो फंदा सीधा, दो फंदा उल्टा बुनते हुए मैं जॉइन्ट पे आ गए हूँ लेकिन यहाँ पे हमें कोई फंदे नहीं गटाने हैं अब देखिए दो फंदा उल्टा आया है तो हम दो फंदा सीधा बुनेंगे फिर दो फंदा उल्टा यानि हमें अब कॉर्नर में यहाँ जॉइन्ट पे फंदे घटाने नहीं है दो फंदा सीधा, दो फंदा उल्टा बुनते हुए, पुरी लाइन कम्प्लीट करनी है, तो मैं लाइन कम्प्लीट करके आपको दिखाती हूँ देखिए friends, दो फंदा सीधा, दो फंदा उल्टा बुनते हुए मैं फिर starting point पे आ गई हूँ, अब यहाँ पे एक फंदा बच गया है, दो फंदा उल्टा बुनने के बाद, देखिए दो फंदा सीधा, दो फंदा उल्टा बुनने के बाद, एक फंदा बच गया है, तो इसे ह इसे हम घटा देंगे क्योंकि एक फंदा हमारा एक्स्ट्रा हो रहा है तो अब इन दो फंदों को हम एक साथ लेंगे और सीधा बुनते हुए दो काएक करेंगे फिर हमारा अब 2 फंदा सीधा 2 फंदा उल्टा का पैटर्न हो गया है अब इसे हम 16 भार दोह राएंगे यानि 16 लाइन हम इसी के उपर बनाते जाये तो 16 लाइन कंप्रीट करके मैं आपको दिखाते हूँ तो देखिए friends मैंने solar line complete कर लिया है और फिर मैं starting point पे आ गई हूँ अब यहां से हमें थोड़ा सा change करना होगा तो पहले हम 2 फंदा सीधा बुन लेंगे 2 फंदा सीधा बुनेंगे फिर उन अपनी ओर करेंगे और हमने 2 फंदा सीधा, 2 फंदा उल्टा, 2 फंदा सीधा, 2 फंदा उल्टा बुनते हुए solar round complete किया है तो अब की 17 लाइन में हम इन दोनों उल्टे फंदे को एक साथ लेंगे और एक उल्टा फंदा बनाएंगे यहां पे हमने 2 का एक किया अब उन दूसरी ओर 2 फंदा सीधा फिर उन अपनी ओर करेंगे, फिर दो फंदो को एक साथ लेंगे, दोनों उल्टे फंदो को एक साथ लेंगे और उल्टा बुनते हुए 2 का एक फिर दो फंदा सीधा फिर उन अपनी और फिर दो फंदो को लेंगे और उल्टा बुनते हुए दो का एक यानि जहां जहां यह हमने दो फंदा सीधा दो फंदा उल्टा बुना था हमने दो फंदा सीधा दो फंदा उल्टा बुना था तो अब हम दो फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा कर लेंगे दोनों फंदों को एक साथ लेके एक उल्टा फंदा यहाँ पे एक फंदा हमने घटा दिया अब क्या हो गया दो फंदा सीधा एक फंदा उल्टा दो फंदा सीधा एक फंदा उल्टा तो इसी तरह हम पूरी राउंड कम्प्लीट करेंगे दो फंदा सीधा फिर एक फंदा उल्टा दो का हमें एक करना है दो उल्टे फंदो को हमें एक साथ बुरना है तो दो का एक हो ज कम्प्लीट करना होगा यह हमारा पहला राउंड है और इसी तरह हमें दस राउंड कम्प्लीट करना होगा तो दस राउंड कम्प्लीट करके मैं आपको दिखाते हूँ तेकिए फ्रेंड्स, दो फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, दो फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा बुनते हुए, मैंने दस लाइन कम्प्लेट कर लिया, अब यह ग्यारवा लाइन है, अब यहाँ पे हम थोड़ा सा चेंज करेंगे, अब जो दो फंदे सीधे हैं, अब उनक फिर दो फंदा सीधा है उसे हम दो का एक करेंगे और फिर एक फंदा उल्टा दो फंदा सीधा है उसे हम दो का एक करेंगे और एक फंदा उल्टा है उसे उल्टा बनेंगे इस तरह हमारा एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा हो जाएगा दो फंदा सीधा था उसे एक किया फिर एक फंदा उल्टा दो फंदा सीधा था उसे एक किया और एक फंदा उल्टा इस तरह देखिए हमारा एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, इस तरह हमारा एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा हो जाएगा तो इस तरह एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा बुनते हुए हम बारा लाइन कंप्लीट करेंगे बारा राउंड हमें एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा बुनते हुए बारा लाइन कंप्लीट करना है तो बारा लाइन कम्प्लीट करके मैं आपको दिखाते हूँ देखिए फ्रेंस मैंने बारा लाइन कम्प्लीट कर दिया है और फिर मैं स्टार्टिंग पर आ गई हूँ तो अब हम इसमें कुछ तबदेली करेंगे अब देखिए ये सीधा फंदा फिर उल्टा फंदा और फिर सीधा फंदा इन तीनों को हम एक साथ लेंगे पहले सीधे वाले फंदे को में ऐसे स्लाइड डालेंगे फिर इन दोनों फंदों में ऐसे स्लाइड डालेंगे और तीनों को एक साथ लेते हुए बैक लूप से एक सीधा फंदा बना लेंगे यहाँ पे हमने तीन का एक किया फिर हम पाश फंदा सीधा बनेंगे पाश फंदा बनेंगे उल्टे पे उल्टा और सीधे पे सीधा बनते हुए एक, दो, तीन, चार, पांच फिर उन दूसरी और अब फिर इन तीन फंदों को हमें एक करना है तो पहले सीधे वाले फंदे में इसे स्लाइड आलेंगे फिर इधर से इन दो फंदों को हम लेंगे और तीनों को एक साथ लेते हुए बैक लूप से एक सीधा फंदा बना लेंगे यह तीन का हमने एक किया फिर पांच फंदा हम बुनेंगे उल्टा, फिर सीधा, फिर उल्टा, फिर सीधा, और फिर उल्टा यह हमारा पांच वा फंदा हो गया नेक्स्ट अब हम तीन फंदों को लेंगे पहले इस वाले फंदे को दानी सराई में लेंगे फिर दो फंदों को हम लेंगे तो तीनों फंदों को एक साथ लेते हुए एक सीधा फंदा बना लेंगे इसी तरह हम पांश फंदा बुनेंगे दो, तीन, चार, पांच फिर तीन फंदों को हम एक करेंगे इसी तरह हम पूरी राउंड में हम यही करेंगे पहले पांच फंदे को हम बुन लेंगे पांच फिर तीन का एक करेंगे तो इसी तरह करते हुए हम पूरा राउंड कम्प्लेट करेंगे तो राउंड कम्प्लेट करके मैं आपको दिखाते हूँ तो देखिए फ्रांट्स, तीन का एक करने के बाद हमारे पास बच रहे हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. नो फंदा बच रहें तो हम 5 फंदा ना बुने के बाद ही हम 3 का एक कर देंगे. अभी तक हमने 5 फंदा बुने के बाद 3 का एक किया है. अब लास्ट में देखें, 3 फंदा बुने के बाद 3 का एक करेंगे. और फिर लास्ट में तीन फंदा रह जाएगा तो इसे हम उल्टा, सीधा और उल्टा बुलनेंगे तो इस तरह हमारा ये फर्स्ट राउंड कम्प्लीट होता है तेकिये फ्रेंट्स, अभी तक हमने नौ नमबर की सलाई पर बनाई की है लेकिन अब हमें लास्ट का बॉर्डर बनाना है तो अब हमें सलाई को चेंज करना होगा तो हम दस नमबर की सलाई पर बुनाई करेंगे तो मैं इसे दस नमबर की सलाई पर उता ले लें हूं और सारी बुनाई अब 10 नमबर की सराई पर ही होगी और 7 लाइन हमें और बनाना है तो 7 लाइन में मैं आपको दिखाऊंगे तेक ये फ्रेंट्स मैंने 7 लाइन कंप्लीट कर लिया है और ये अब 8 लाइन है और इस लाइन में हम सभी फंदों को बाइंड आफ कर देंगे तो सीधे वाले फंदे को सीधा बुनेंगे और उल्टे वाले फंदे को उल्टा बुनेंगे और पीछे वाले फंदे को उठाएंगे और आगे वाले फंदे पर चढ़ा देंगे नेक्स्ट फंदा सीधा है उसे सीधा बुनेंगे और पीछे वाले फंदे को उठाएंगे और आगे वाले फंदे पे चढ़ा देंगे बुल्टा बुना पीछे वाले फंदे को उठाएंगे और आगे वाले फंदे पे चढ़ा देंगे जो फंदा सीधा है उसे सीधा बुनेंगे और पीछे वाले फंदे को उठाएंगे और आगे वाले फंदे पे ऐसे उता देंगे एक एक फंदे को हम बुनते जाएंगे और पीछे वाले फंदे को उठाके आगे वाले पी चला देगे तो देखिए हमारे फंदे बाइंड ओफ होना शुरू हो गए हैं इसी तरह एक एक करके सारे फंदे हम बाइंड ओफ कर देंगे तो सारे फंदे बाइंड ओफ करके मैं आपको दिखाती हूँ देखिए फ्रेंट सभी फंदे बाइंड ओफ हो चुके हैं और ये लास्ट फंदा है और मैंने धागे को काटकर सुई में डाल लिया है अब देखिए क्या करेंगे कि इसे इसको छोटा करेंगे और सुई को इस फंदे मैं इसे पीछे की तरफ से डालेंगे पीछे की तरफ से डाला और जो ये हमारा पहला फंदा था उसके ऐसे अंदर से ऐसे डालेंगे धागे को ऐसे निकालेंगे और वापस इसमें हम डाल देंगे तो यह हमारा एक फंदा बन जाएगा अब इसको खीचा तो यह हमारा एक फंदा बन गया अब हमारा स्टार्डिंग पॉइंट और एंडिंग पॉइंट पता नहीं चलेगा अब इसको हम नीचे की तरब से ऐसे निकालेंगे और यहां कहीं पे भी गार्थ लगा देंगे और आफ देखियए फ्रंट सा यह हमारा गला बर के तयार है तेखिए फ्रैंस skirt हम shorts वाफेटर का यह प्यारा सा गोल गला बन के तैणर है अब हमें बस इसकी सीलाई करनी में बस हमें इसकी सिलाई करनी है और यह स्व relentless बन के तो आशा है आपको पसंद आया होगा यदि अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब थैंक्स फर वाचिंग